ये फिल्म इंडस्ट्री है साहब, यहाँ पर कहानी बिकती है, फिर चाहे वो कहानी आपकी हो, मेरी हो या फिर किसी के पिता या किसी की माँ की ही क्यों ना हो। फिल्म इंडस्ट्री में कई ऐसे डायरेक्टर्स हैं जिन्होंने अपनी कहानियाँ अपनी फिल्मों में दिखाई है। महेश भट्ट तो अक्सर ऐसा करते हैं, लेकिन इस लिस्ट में नाम शामिल है Sanjay Leela Bhansali का, जिन्होंने अपने पिता की कहानी से करोड़ों कमा लिए। तो आज कब की और कैसे में मैं आपको Sanjay Leela Bhansali की उसी फिल्म के बारे में बताऊंगी जिसमें उन्होंने अपने पिता के किरदार को हूबहू दिखाया है और अपने पिता को लेकर या पिता की एक आदत को लेकर पूरी फिल्म बना डाली। Sanjay Leela Bhansali ने कई बार इंटरव्यूज में बताया कि उनके जीवन में उनकी मां का खास प्रभाव रहा है। वहीं जिंदगी के जितने भी सलीके या सबक हैं वो उन्होंने पिता को देखकर ही सीखे हैं। पिता से उनकी बिल्कुल नहीं बनती थी। पिता एक प्रोड्यूसर थे और फिल्मों में पैसा लगाकर जब पैसा डूब गया तो पिता को नशे की लत लग गई और इतना नशा करते थे पिता कि कभी परिवार पर ध्यान ही नहीं दिया। बच्चों की पढ़ाई क्या चल रही है, घर में खाना है कि नहीं, इन सब चीज़ों पर पिता का ध्यान ही नहीं था। पिता के इस नशे की लत के कारण घर चलाने की पूरी जिम्मेदारी माँ पर आ गई और तब Sanjay Leela Bhansali की माँ leela bhansali ने साबुन बेचकर Sanjay Leela Bhansali और उनकी बहन को पाल पोस कर बड़ा किया। पिता को लिवर सिरोसिस हो गया और उसके बाद वो कोमा में चले गए। कोमा में जाने के बाद पिता को उनकी पत्नी की अहमियत पता चली। Sanjay Leela Bhansali ने एक इंटरव्यू के दौरान एक सीन डिस्कस किया कि जब पिता हॉस्पिटल के बेड पर थे, गंभीर रूप से बीमार थे, तब उन्होंने इशारे से उनकी मां leela को पास बुलाया, हाथ बढ़ाकर पास बुलाने का इशारा किया। अकॉर्डिंग टू Sanjay Leela Bhansali, ये पहली बार था जब उनके पिता ने माँ को प्यार का इजहार किया था, जिस प्यार का इंतज़ार माँ जिंदगी भर करती रही। और ये सीन Sanjay Leela Bhansali की यादों में हमेशा ताज़ा रहा। इनफैक्ट इस बात का इम्पैक्ट गहरा रहा Sanjay Leela Bhansali पर। कहते हैं कि बस इसके बाद उनके पिता की डेथ हो गई। सालों तक ये सीन Sanjay Leela Bhansali को परेशान करता रहा और उन्हें हर बार लगता था कि कुछ फिल्म बनाई जाए, कुछ फिल्म बनाई जाए, लेकिन एक सीन पर तो फिल्म बनती नहीं है, पूरी कहानी होनी चाहिए। इसके बाद Sanjay Leela Bhansali ने Devdas किताब पढ़नी शुरू की। शरद चंद्र चट्टोपाध्याय की किताब में Sanjay Leela Bhansali वो एलिमेंट ढूंढने की कोशिश कर रहे थे जिसे वो अपने माता-पिता की उस कहानी से कनेक्ट कर पाए, और इस Devdas किताब के अंत में उन्हें वो एलिमेंट मिल गया जहां पर कहा जाता है कि कैसे Devdas पारो की चौखट पर जाकर ही आखिरी सांस लेता है। बस ये पॉइंट Sanjay Leela Bhansali को मिल गया और उसके बाद उन्होंने Devdas फिल्म बनाई। इनफैक्ट फिल्म का एक और सीन है जो हूबहू Sanjay Leela Bhansali ने अपने पिता की ज़िंदगी से उठाया। ये वो सीन है जहां पर shahrukh khan अपने पिता के श्राद्ध में जाता है, पूरी तरह से नशे में होता है और वहां पर तमाशा खड़ा करता है, माँ का दुख भी कोई और शेयर करता है। हूबहू यही इंसिडेंट Sanjay Leela Bhansali की खुद की ज़िंदगी में भी हुआ, क्योंकि उनके पिता बहुत नशे में रहते थे। तो जब Sanjay Leela Bhansali की दादी की डेथ हुई तब उनके पिता नशे में वहाँ पर पहुँचे थे और Sanjay Leela Bhansali की माँ के दुख में परिवार वालों ने उन्हें संभाला, पिता तो संभालने की स्थिति में ही नहीं थे। कुछ इस तरीके से अपने पिता की ज़िंदगी के ये कुछ एलिमेंट Sanjay Leela Bhansali ने Devdas फिल्म में इंक्लूड किए। फिल्म ब्लॉकबस्टर रही, फिल्म ने करोड़ों कमाए और आज भी इस फिल्म का जिक्र किया जाता है। और जो सीन्स Sanjay Leela Bhansali ने अपने पिता की ज़िंदगी के बताए, वो सीन्स इस फिल्म के वाकई में बहुत अहम सीन्स हैं, गहरा असर छोड़ते हैं।